दोस्तों, ये पूरी भारत रत्न जो एल के Advani जी को दिया है, इसकी बड़ी हो गई है कंट्रोवर्सी। कंट्रोवर्सी कुछ है नहीं, एक कंट्रोवर्सी मैन्युफैक्चर करी गई है। यानी कि Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru से पूछा कि क्या Jawaharlal Nehru को भारत रत्न मिलना चाहिए, तो Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru को जवाब दिया कि Jawaharlal Nehru भारत रत्न के लिए बिल्कुल लायक हैं। आप नहीं बनाओगे प्रोग्राम, आप ठीक है दबे लफ्जों में ट्वीट कर दोगे because you want to be seen as secular, क्योंकि स्ट्रेटेजिकली आपको चीज अभी समझ में आ रही है कि सेक्युलर बनना स्ट्रेटेजिकली ठीक है, वरना आपके दिल में क्या है हमें भी पता है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, ये पूरी भारत रत्न जो एल के Advani जी को दिया है, इसकी बड़ी हो गई है कंट्रोवर्सी। कंट्रोवर्सी कुछ है नहीं, एक कंट्रोवर्सी मैन्युफैक्चर करी गई है। I should have said controversy manufacture करी, जानबूझ के एक सिंथेटिक मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कंट्रोवर्सी, जिसमें Arfa Khanum जी जो मशहूर जर्नलिस्ट हैं वायर की, मशहूर कितनी है उन्हीं को पता है, उनका यह कहना है कि साहब उस आदमी को उस आदमी को भारत रत्न दे दिया जिसने भारत के समाज में जहर फैला दिया और मेरा बचपन बर्बाद कर दिया, जिस पे danish kaneria ने, जिस पे danish kaneria जो कि हिंदू हैं और Pakistan से क्रिकेट खेल चुके हैं, उन्होंने बोला और बड़ी बेबाकी से अपनी बात रखते हैं। उन्होंने क्या बोला? उन्होंने ये बोला कि साहब ऐसा है कि इसका बचपन Lal Krishna Advani जी ने खराब कर दिया, इसकी जवानी मोदी जी ने खराब कर दी और इसका बुढ़ा बुढ़ापा इसका जो बुढ़ापा है वो योगी जी खराब करने वाले हैं। अच्छा, बात सही है danish kaneria की। देखिए अब ना, अब हम बात करते हैं कि यहां पे चल क्या रहा है, राइट। कोई भी पार्टी आती है पावर में और लोगों का विश्वास लेकर बैठती है सदन में, कोई भी हो, राइट, तो वो जो पार्टी है जिसको ठीक समझती है, जो सरकार, मुझे कहना चाहिए सरकार जिसको ठीक समझती है उसको भारत रत्न देती है। आज तक कितनों को भारत रत्न मिला? नेहरू जी ने खुद को दे दिया। किसी ने कुछ बोला नहीं, उन्होंने बोला कि खुद को। सो Jawaharlal Nehru, आज Jawaharlal Nehru, should Jawaharlal Nehru be given a Bharat Ratna? यानी कि Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru से पूछा कि क्या Jawaharlal Nehru को भारत रत्न मिलना चाहिए, तो Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru को जवाब दिया कि Jawaharlal Nehru भारत रत्न के लिए बिल्कुल लायक हैं। तो फिर Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru को चिट्ठी लिखी कि Jawaharlal Nehru हम आपको भारत रत्न देना चाहते हैं, कि आप स्वीकार करते हैं। फिर Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru को चिट्ठी का जवाब दिया कि हाँ मैं स्वीकार करता हूं, इसीलिए Jawaharlal Nehru ने Jawaharlal Nehru को भारत रत्न दे दिया। ठीक है ना, यह पहला Jawaharlal Nehru का भारत रत्न का सिलसिला है। अच्छा, कईयों को और मिला, श्रीमती Indira Gandhi को मिला, राजीव गांधी को मिला, सबको मिला, राइट। Advani जी ने करा क्या? उनके ऊपर कोट अनकोट Quote unquote, inverted commas लगा रहा हूं मैं यहां पे। इल्जाम क्या है? According to Arfa Khanum Sherwani, उन्होंने बाबरी मस्जिद तोड़वाया, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट कहती है कि वहां पे मंदिर था। पहली चीज, पहली चीज मैं ये चाहता कि arfa khanum sherwani और उसके खानदान वाले, परिवार वाले, यार दोस्त, जितने भी उनके, उनका जो समाज है, उनको खुद बाबरी मस्जिद तोड़ना चाहिए था। Advani जी को नौबत ऐसी क्यों आई कि उनको तोड़ना पड़ा, या फिर शिवसेना गई वहां पे और भाजपा वाले, आरएसएस वाले, जो भी वहां पे गए तोड़ने के लिए, जो भी राम भक्त गए तोड़ने के लिए, ये तो खुद उन्हीं को तोड़ना देना चाहिए था। क्योंकि इसके बारे में कुरान शरीफ साफ साफ कहती है कि जिस जगह को आपने मोल के न लिया हो, पैसे दे के ना खरीदा हो, उस पर आप मस्जिद नहीं बना सकते। किसी डिस्प्यूटेड लैंड पे आप मस्जिद नहीं बना सकते। और हर जगह भारत में हजारों जगह ऐसी हैं जो कि सिर्फ डिस्प्यूटेड हैं। According to the Quran, according to the holy Quran, ये सारे के सारे जो मस्जिद मंदिर तोड़कर बनाए गए एक्चुअली गलत हैं, अन इस्लामिक है। मैं इस्लाम की नजर से आपको बता रहा हूं, ये गलत है। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, ये जो danish kaneria ने बोला, अब danish kaneria का हुआ क्या, देखिए मैटर ये कि वो हिंदू है, उसको तो बोला कि तू हमारे साथ खाना नहीं खाएगा, उसको बोला कि तू अलग बैठेगा, यही था। और शाहिद अफरीदी करने वाला था। शाहिद अफरीदी वही जिसने अपनी बेटी को देख लिया कि टीवी पर एक इंडियन प्रोग्राम चल रहा है जिसमें एक औरत आरती कर रही है, वो आग बबूला हो गया, उसने टीवी तोड़ दी। वहां पे रह के danish kaneria ट्वीट कर रहा है arfa khanum sherwani के बारे में। तो दोस्तों हमें दो तीन बातें आज समझनी पड़ेंगी, मैं दो तीन बातें आपको समझाना चाहता हूं। ये देश जा कहां रहा है। एक मौलवी माइक उठा के कहता है कि भाई हमारी भी सरकार आएगी, फिर इन हिंदू कुत्तों को मैं देख लूंगा। उनका सलमान नाम है और सलमान जी ने यह बोल दिया कि इन हिंदू कुत्तों, अब उसने हिंदुओं को बोला कुत्ता और पुलिस बना रही है सलमान का सुअर। भाई साहब इसको तवे पे सेका जाएगा आराम से, धीमी आंच पे, कि लाल हो जाए बिल्कुल। ये यही ट्रीटमेंट डिजर्व करता है दोस्तों। दोस्तों यहां पे मैं हिंदू मुसलमान करने नहीं आया, मैं यहां पे वो काम नहीं करने आया जो हमारे टेलीविजन चैनल्स करते हैं कि हिंदू को बैठाया, मुसलमान को बैठाया, आपस में इनकी लड़ाई करवा दी और टीआरपी बटोरी। No, I am not interested in that. लेकिन अगर मेरे धर्म के ऊपर उंगली उठाओगे तो यहां से हाथ जाएगा पूरा, और आज वही हाथ मैं यहां पे करने आया हूं। ठीक है जी। अब मैं आपको दो तीन और बातें बताता हूं। देखिए, लोग कहते हैं यहां पे खासतौर से Pakistan से आवाजें आती हैं। मैं Pakistan की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि danish kaneria का ट्वीट आया है। यहां पे लोग कहते हैं साहब यहां का मुसलमान दबा कुचला है, यहां के मुसलमान के हाथ में कोई ताकत नहीं है, यहां के मुसलमान के ऊपर तशद्दुद हो रहा है, एक्स वाई जेड।
मैं क्योंकि केस सबजुडिस है, क्योंकि एफआईआर फाइल हो चुका है, वरना मैं वही ये जो सलमान है, मैं सलमान का वीडियो दोबारा प्ले करता, मैं करना नहीं चाहता यहां पे, वरना प्ले करता। ये दबा कुचला है, ये डरा हुआ है। अगर डरा हुआ है तो मुझे बताइए कि डरा हुआ है। तो दोस्तों अब यहां पे मैटर क्या हो रहा है? मैटर ये हो रहा है यहां पे कि जनाब अगर अगर सरकार बदलती है, यानी कि भाजपा जाती है, कांग्रेस या कोई और सरकार आती है, फिर हम देख लेंगे। यूट्यूब में ऐसे वीडियो भरे पड़े हैं जहां पे ये लोग कह रहे हैं, मैं जब मैं कहता हूं ये लोग, मेरा मतलब क्या है? मेरा मतलब सारे मुसलमानों से नहीं है, जो लोग यूट्यूब वीडियो बना रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं। I am talking about specific individuals, not an entire community. Let me be very categorical. तो ये लोग जो वीडियो बना रहे हैं क्या कह रहे हैं साहब, जब हमारी सरकार आएगी तब देख लेना। क्या देख लेना? कब देख लेना? अगर इतने बहादुर के बच्चे हो तो आज दिखाओ ना यार, जब तुम्हारी सरकार आएगी तो क्या करोगे? करोगे क्या? कोई कह रहा है कि जब सरकार आएगी तो राम मंदिर तोड़ के दोबारा बाबरी, तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम राम मंदिर तोड़ोगे? वो दिन चले गए जब रामलला का मंदिर टूटा था और बाबरी बना था। ठीक है, जो आरएसएस के चीफ हैं मोहन जी भागवत, उन्होंने क्या बोला? उन्होंने बोला क्या है? उन्होंने साफ तौर पे यह बोला कि हमें तीन जगह चाहिए। मैं उनसे अग्री करता डिसएग्री करता, वो बात की बात है, वो बात की बात है, वो मैं कभी और आपको बताऊंगा कि मैं उनके साथ अग्री करता हूं कि डिसएग्री करता हूं। आप एक बात बताइए, उन्होंने क्या बोला कि काशी, मथुरा, अयोध्या, बस हमें तीन चाहिए। और उन्होंने सबको क्या बोला हिंदुओं को कि मेरी आपसे प्रार्थना है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग मत ढूंढो। क्यों बोला उन्होंने? उन्होंने बोला क्यों कि हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग मत ढूंढो? उन्होंने इसलिए बोला क्योंकि उनको भी डर है कि कहीं मिल ना जाए। आप क्या चाह रहे हैं? और ये मैं एड्रेस कर रहा हूं वो जो कि सोशल मीडिया पर बकवास कर रहे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं। आप क्या चाह रहे हैं कि यहां पे जाएं हिंदू और ढूंढें हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग? क्या होगा इस देश का, सोचिए। और आप ये धमकी दे रहे हैं कि जब हमारी सरकार, तुम्हारी सरकार कौन सी? राहुल गांधी है तुम्हारी सरकार? राहुल गांधी जो शेरवानी के ऊपर जनेऊ पहनता है, उससे क्या उम्मीद रख रहे हैं आप कि राम मंदिर तोड़ेगा वो? आप क्या चाह रहे हैं राहुल गांधी से? राम मंदिर तोड़ेगा वो, उसके ऊपर मस्जिद बनवा के देगा? दोस्तों मैं एक आपको बात बताता हूं छोटी सी, कड़वी लगेगी आपको बात और कई लोगों को बुरी लगेगी, और कई लोग ये भी बोलेंगे कि मेजर साहब आप कम्युनल बात कर रहे हैं। मैं कम्युनल नहीं, मैं रियल बात कर रहा हूं। आज की तारीख में आपके कई मुस्लिम नेता शामिल असदुद्दीन ओवैसी, शामिल असदुद्दीन ओवैसी, ठीक है, या फिर वो अपने रामपुर वाले आजम खान, उनका तो अभी दिया सिलाई ऑफ हो गई है उनकी। लेकिन भाई साहब ये जब बात करेंगे ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं।
ये जब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की, ये बात करते हैं कि आर्टिकल फलाना ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल ढिमका ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, सब के सब आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, भारत के संविधान की बात करते हैं आज की तारीख में, क्योंकि जो उनको वोट देने वाले हैं वो कम है। ओवैसी के कितने एमपी हैं पार्लियामेंट में? मैं आपको आज एक बहुत कड़वी बात बोलने वाला हूं, समझ लेना जो मैं कह रहा हूं। ओवैसी के कितने हैं? दो। कितनी सीटें ओवैसी की पार्लियामेंट में? जिस दिन ओवैसी की, भगवान न करे कभी ऐसा दिन आए, भगवान न करे कभी ऐसा दिन आए जिस दिन इसकी ढाई सौ तीन सौ सीटें हुई, ये यहां पे शरिया लागू करने की बात करेगा। ये जो डेमोक्रेसी है, ये जो लोकतंत्र है, ये जो संविधान है, ये इसलिए बरकरार है क्योंकि पचासी परसेंट हिंदू इस देश में रहता है। वरना आप मुझे एक बात बताइए, मैं अपने मुस्लिम भाई बहनों को कुछ नहीं कह रहा, मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं आपकी इज्जत करता हूं, प्यार करता हूं आपसे, लेकिन मैं चाहता हूं यह जानना, आप मुझे एजुकेट करिए, सत्तावन मुस्लिम ममालिक हैं, उसमें से कौन से ऐसा मुस्लिम ममालिक है जो कि सेक्युलर है जिसमें डेमोक्रेसी? आप एक का नाम बता दीजिए, मैं मान जाऊंगा। एक कोई होगा ना, मुझे नहीं पता, मेरे इल्म में इजाफा करिए, हो सकता है मुझे खुद नहीं पता, हो सकता है मेरी अंडरस्टैंडिंग खराब है, आप मुझे बताइए कि साहब Pakistan सेक्युलर है, या फिर आप बताइए मालदीव सेक्युलर है, या फिर आप मुझे बताइए ये फलाना ढिमका मुल्क सेक्युलर है, बताइए ना। ओवैसी जैसे लोग यही करते हैं। जब मैं ओवैसी जैसे लोग कहता हूं, मैं कहता हूं जो मुसलमान नेता हैं, ये मुसलमानों को बरगलाते हैं, ये मुसलमानों से झूठ बोलते हैं, ये मुसलमानों को ये कहते हैं कि जब कर्नाटका में हो तो हिजाब की बात करना बेटा, नमाज की बात करना बेटा। उस लड़की से आज तक किसी ने ये नहीं पूछा कि तेरे गणित में कितने नंबर आए, आगे चल के तूने क्या करना है। वो जो लड़का जिसको भड़काए कि तू जाके पत्थर फेंक, उस लड़के से ये नहीं पूछा कि बेटा डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आईएएस आईपीएस बनना है, फौज में जाना है, करना क्या है तुझे, कॉर्पोरेट ज्वाइन करना है, एमबीए करेगा, वकील बनेगा, क्या बनेगा, कभी कुछ नहीं पूछा। नहीं, तूने नमाज पढ़ लिया, बहुत है, बस तेरा काम खत्म। इस तरीके से पूरी कौम को इन लोगों ने, मैं बता रहा हूं, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट आप पढ़ेंगे दोस्तों, आपका दिल दहल जाएगा। लेकिन who is responsible? Muslim leadership of this country is responsible. जो मुस्लिम लीडरशिप है इस कंट्री की, वो रिस्पॉन्सिबल है मुसलमानों के साल के। वरना पारसी, पारसी तो कुछ भी नहीं है। कितने हैं पारसी? कुछ हजार लाख भी नहीं होंगे ढंग से पारसी। पारसियों ने तो कभी नहीं बोला माइनॉरिटी है, सिखों ने तो कभी नहीं बोला माइनॉरिटी। सिख, सिख कहते हैं उल्टा, तुम हमारे पास आओ हम तुम्हें खाना खिला देंगे यार। सिख तो कभी नहीं गाते। जैनों को देखा आपने गाते हुए? जैन तो नहीं गाना गाते कभी। जैनों के पास इतना पैसा है कि पूरे Pakistan का जितना भी फॉरेन, फॉरेन डेट है ना, एक चेक लिख के गायब कर दें पूरा का पूरा, Pakistan साफ। उन्होंने कभी नहीं बोला, बुद्धिस्ट ने कभी नहीं बोला, मुस्लिम्स भी नहीं बोलते, इनके नेता खराब है। मुसलमान भाइयों बहनों को कुछ नहीं, इनके नेता खराब है, इनके नेता करप्ट है, इनके नेता चाहते हैं कि मुसलमान उसी हाल में रहे तभी जाके इनकी राजनीति चमकेगी। तो ये उल्टी सीधी चीज इनके मौलवी मौलाना उल्टी सीधी चीजें सुनाते हैं कि हम ऐसा करेंगे, जब हमारी सरकार आएगी तभी देख लेंगे। और फिर ये कहते हैं कि मुसलमान दबा कुछ है, ये दबा कुछ है। 85% को कह रहा है हिंदुओं को कुत्ता। अगर इसको कोई कुछ कह दे फिर ये विक्टिम कार्ड प्ले करेगा, फिर ये बोलेगा इस्लामोफोबिया हो गया।
भाइयों, अगर मैं गलत कह रहा हूं लिखना कमेंट्स में कि मेजर तुमने गलत बोला है आज। इसी को कोई निपटाए, इसी को चार थप्पड़ मारे बोलेगा इस्लामोफोबिया है, मुझे बोलने की आज़ादी नहीं है। आप एक बात बताओ, arfa khanum sherwani, आपने प्रोग्राम बनाया इसके ऊपर? आपने बनाया प्रोग्राम? नहीं बनाया आपने प्रोग्राम। आप नहीं बनाओगे प्रोग्राम, आप ठीक है दबे लफ्जों में ट्वीट कर दोगे because you want to be seen as secular, क्योंकि स्ट्रेटेजिकली आपको चीज अभी समझ में आ रही है कि सेक्युलर बनना स्ट्रेटेजिकली ठीक है, वरना आपके दिल में क्या है हमें भी पता है। ये कहना कि Lal Krishna Advani जी को आपने भारत रत्न दे दिया, मेरा बचपन बर्बाद कर दिया, आपका बचपन खराब कर दिया, आप हमारा रोज दिमाग खराब करती हैं, हमने कभी कंप्लेंट करी आपसे? सोचिए। अब अब ये कभी भी, और जितने भी ये तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, ये कभी भी दोस्तों कभी भी जाके नहीं बोलेंगे उस मौलाना को। क्या कंडेम करेंगे विपक्ष वाले? नहीं, इनको वोट चाहिए और वोट भी नहीं मिलते इनको। मैं ये कहता हूं, मैं मिला एक बंदे से, मैं नाम नहीं लूंगा उनका, मेरे मित्र हैं, मेरे जान पहचान वाले हैं, हमारा उठना बैठना है, कांग्रेस समर्थक है, कि मोदी जी ये, मोदी जी बुरे, भाजपा ने ये, आरएसएस बुरा, ये बुरा, वो बुरा, दुनिया भर। मैंने बोला ठीक है यार, तुम्हें मोदी जी को उल्टा सीधा बोलना कहो ना यार, अभिव्यक्ति की आजादी आपको भी है। तुम्हें जिसको बुरा भला बोलना है, तुम्हें जिसको गाली देनी है, तुम पूरी गाली दो, पर भगवान के लिए चुनाव तो जीत जाओ। तुम चुनाव भी हार जाते हो यार। मुझे यही चीज पसंद नहीं आती। हम ऊपर से नीचे गए भारत में, फिर हम दाएं से बाएं जाएंगे। अरे तुम डायगोनल भी चलो यार, तुम गोल गोल भी चलो, एंड में चुनाव जीत जाओ, पर तुम्हें चुनाव भी नहीं जीतने। कंडेम करोगे आप उसको? बुलाओगे आप उसको? आप बुलाओगे उसको, सामने खड़ा करोगे उसको, सलमान को जो मौलवी है उसको बोलोगे कि तुमने ऐसा कैसे बोल दिया? नहीं, मैं बता रहा हूं दोस्तों, उसको शाम की डिबेट में कम्युनिस्ट पता क्या बोलेंगे? कम्युनिस्ट वहां पे प्रवक्ता पहुंच जाएंगे, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, ठीक है ना, कम्युनिस्ट प्रवक्ता पहुंच जाएंगे और जितने भी रेडिकल इस्लामिस्ट हैं उनके सबसे close friends in a democratic and secular society, सबसे ज्यादा उनके क्लोज फ्रेंड रहते हैं कम्युनिस्ट, उनको डिफेंड करेंगे। शाम के नौ बजे की डिबेट देख लेना अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो। They will defend them, they will defend each other. फिर वो बोलेंगे उसने भी तो उस समय ये बोला था, उस हिंदू ने तो उस समय ये बोला था, बोला था, जिस हिंदू ने बोला था मुसलमानों के खिलाफ हेट स्पीच करी थी, गलत करी थी, उसको भी जेल में डालो। मैं आज कह रहा हूं, जो हिंदू हेट स्पीच करता है कि मुसलमानों को ये कर दो, ये मारो, ये करो, उसको जेल में डालो, उसको जेल मिलनी चाहिए और सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। लेकिन जब कोई मुसलमान ऐसा करता है, आप तुष्टिकरण की राजनीति मत करो कि आप उसको बोलो कि नहीं नहीं नहीं, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है। फ्रीडम ऑफ स्पीच फिर दोनों तरफ है।
और जो मैं कह रहा हूं ये कम्युनल बिहेवियर नहीं है, क्योंकि इस देश में आपको बड़ी सरप्राइजिंग बात लगेगी, आश्चर्यजनक बात लगेगी दोस्तों, पिचासी प्रतिशत हिंदू की जो लड़ाई है, और ये बात मैं बता रहा हूं चौंका देने वाली बात है, पिचासी प्रतिशत हिंदू है इस देश में और उसकी लड़ाई बराबरी की है। कौन सा ऐसा देश है यार दुनिया में जहां पे एक धर्म की पॉपुलेशन पिचासी परसेंट हो और वो कहे कि मैं बराबरी की लड़ाई चाह रहा हूं? उसकी लड़ाई है कि मुझे भी बराबरी का ट्रीट करो। कौन सा ऐसा धर्म है जो कहता है कि नहीं यार ये हमारे पूर्वज, राम कौन है? वो तो पूर्वज है हमारे, वो हमारे भगवान हैं, वो हमारे आराध्य हैं, उनकी जन्मभूमि के लिए हम केस लड़ते हैं। कभी-कभी मुझे खुद मन में डाउट होता है कि हमें गर्व आना, गर्व होना चाहिए कि शर्म आनी चाहिए। पर ठीक है, जो सोचा है ठीक ही सोचा होगा, मैं कौन होता हूं बोलने वाला। तो बोला ठीक है साहब, हम केस लड़ेंगे। केस लड़ लिया, केस जीत गए, उसके ऊपर भी कुछ नहीं है। यही arfa khanum sherwani ने ये बोला, जब हाया सोफिया वहां पे जाके, हाया सोफिया जो कि एक चर्च था, उसको अर्दोगान ने बोला मस्जिद बनाओ, अगले दिन से मस्जिद हो गया, कहानी खत्म। और वही काम कई सौ साल पहले सुल्तान मेहमद थ्री ऑटोमन एम्पायर का, उसने हाया सोफिया के साथ करा था। फिर बीच में आया, उसको लाइब्रेरी बनाई गई, फिर उसके बाद वापस मस्जिद बनाया गया। बारह सौ से ज्यादा, बारह सौ से ज्यादा Pakistan में मंदिर हुआ करते थे जब Pakistan आजाद था। आज इक्कीस बाईस रह गए हैं। रोज मंदिर टूटते हैं, बोलते हैं लोग, बोलते हैं। अगर आप arfa khanum sherwani या उनके जैसे लोग हैं, राणा आयूब टाइप के जर्नलिस्ट, आप एक तो अव्वल जर्नलिस्ट है नहीं, मैं क्यों इनको जर्नलिस्ट बार बार बोल रहा हूं पता नहीं, मेरी गलती है, I am sorry for that. जब ऐसे लोग, आप इनको बोलिए कि Pakistan में मंदिर टूट रहे हैं, Pakistan में हिंदू औरतों को, हिंदू बच्चियों को तेरह तेरह ग्यारह बारह साल की बच्चियों का किडनैप करके रेप करा जाता है और बुढ़े मुसलमानों के साथ उनकी शादी करी जाती है, उनका धर्म परिवर्तन कर, ये कहता है हमारा क्या लेना देना, हम तो इंडियन हैं, हम तो इंडिया के बारे में बात करेंगे, हम Pakistan के बारे में क्यों बात करें, हमारा क्या लेना देना Pakistan का, हमारे बाप दादाओं ने तो फैसला कर दिया था भारत में रहने का, आप हर समय हमें Pakistan का हवाला, चलो तो फिर ये पैलेस्टीन के लिए तुम्हारा दिल क्यों धड़कता है? मरने दो पैलेस्टीन इसको, तुम्हारा क्या लेना देना है? नहीं, you want to pick and choose. जब आपके लिए कन्वीनियंट है तब आप गाना गाओगे, जब आपके लिए कन्वीनियंट है तब आप गाना नहीं गाओगे, क्योंकि दिल में ये सब के सब रेडिकल इस्लामिस्ट्स हैं, ये सब के सब शरिया चाहते हैं भारत में। ये सिर्फ मैं बता रहा हूं सबके काम बटे हुए हैं, ठीक है। कोई फिल्म इंडस्ट्री में जाएगा और शिवजी की मजाक उड़ाएगा, फ्रीडम ऑफ स्पीच हो जाएगा इनका, ठीक है। कोई प्रभु श्री राम पर चुटकुला सुनाएगा, ठीक है। कोई जो मंदिर में पंडित हैं, जो ब्राह्मण हैं, उनकी मजाक उड़ाएगा।
जिन्होंने अपनी हथेली में और अपने दिल पे हजारों साल तक वेद पुराण रखे, उनकी मजाक उड़ा दी, क्योंकि आपका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, ठीक है, डन, कोई बात नहीं, उड़ाओ मजाक। लेकिन मैं आपसे एक बात पूछना चाह रहा हूं यार, पंच तो तुम मार देते हो मुंह पे, जब दूसरा पंच मारता है फिर तुम विक्टिम कार्ड प्ले करते हो, है ना। मैं सरकार से अपील करता हूं, ये जो ये सलमान है ना, जिसने इसको जरा उल्टा टांगना जरा, ये जब उल्टा टंगेगा ना सलमान, ये जिसने बोला था हिंदुओं के लिए, ये उल्टा टंगेगा तब मुझे बताना कहीं पे भी, मैं आऊंगा गुजरात, मुझे जरा उल्टे टंगे सलमान के साथ सेल्फी खींचनी है, तब मुझे मजा आएगा, तब दिल को ठंडक पहुंचेगी। हमारी सरकार आएगी। अच्छा करा तुमने बोल दिया, अच्छा करा तुमने बोल दिया सलमान, तुमने बहुत अच्छा करा, तुमने हिंदुओं की बहुत बड़ी सेवा करी है और मैं तुम्हें thank you बोलता हूं हाथ जोड़ के, तुमने बहुत अच्छा काम करा। कुछ हिंदू सो रहे हैं, ठीक है, उनको झटका देना जरूरी है बीच बीच में, उनको बीच बीच में झिझोड़ना जरूरी है, वरना सोते रहेंगे ये। तुमने जगा दिया, थैंक यू फॉर दैट. दोस्तों आज का वीडियो होता है यहाँ पे खत्म, अब चलते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स पर। दोस्तों पहला सवाल है हमारा उत्सव धीमन जी का। जय हिंद मेजर, जय हिंद उत्सव जी। ये कहते हैं कि ट्रंप ने बोला था कि अगर वो जीत जाएंगे तो यूएसए को नेटो से एग्जिट करवा लेंगे। NATO you know North Atlantic Treaty Organization, यानी कि जितने भी ये वेस्ट के मुल्क हैं ये सब नेटो शेटो का पार्ट है। तो आपको क्या लगता है कि पुतिन यूएसएसआर को रिवाइव कर पाएगा और पोस्ट नेटो, पोस्ट यूएसए की एग्जिट नेटो की शक्ल कैसी रहेगी, क्या कंडीशन रहेगी? और ये कहते हैं जय श्री राम, जय श्री राम उत्सव जी। देखिए ऐसा है ना कि अगर ट्रंप चाहेगा और उस समय यूएस की सरकार चाहेगी नेटो से निकलना, निकल सकते हैं, कोई बात नहीं, that is up to them. You know you can be a part of any grouping and you can get out whenever you want. उसमें कुछ एग्जिट क्लॉजेज होते हैं, आप करके कुछ समय देके आप उससे निकल सकते हैं। अगर यूएस चाहता है तो यूएस निकल सकता है, नोबडी कैन स्टॉप देम। क्या इससे पुतिन के हाथ मजबूत होंगे यूएसएसआर? When you से यूएसएसआर, आप यूएसएसआर नहीं कह रहे, आप ये कह रहे हैं कि वापस जितने भी वो पंद्रह देश थे, जॉर्जिया, क्रीमिया, उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, उनको वापस लेने का मुझे नहीं लगता कि ये रशिया कर पाएगा। मुझे नहीं लगता कि रशिया में वो सलाहियत है कि वो कर ले, क्योंकि अब ये देश इंडिपेंडेंट हो चुके हैं और दुनिया चुपचाप बैठेगी नहीं, चाहे नेटो हो चाहे नेटो ना हो। और तीसरा आपका ये सवाल था साहब कि condition of NATO post USA exit कैसी रहेगी, कमजोर हो जाएगी, क्योंकि पैसे तो यही देता है भाई, जो मेन फंडिंग करता है वो निकल गया आपका, बाकी तो थोड़ा बहुत देते हैं, अचार पापड़ सलाद ही देते हैं, दाल रोटी तो यूएस दे रहा है। कृणाल मोरे, हेलो मेजर, जय श्री राम। जय Shri Ram Krunal ji, I like your content so much, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका आशीर्वाद है। आपको क्या लगता है कि अगर चीन हमें लड़ाई में धकेलता है तो क्या भारत उसमें हिस्सा लेगा और अपनी जमीन वापस लेगा? देखिए अपनी जमीन आ, क्या भारत उसमें, इनका यह कहना है कि अगर चीन हमें लड़ाई में धकेल देता है तो क्या उसमें हम हिस्सा लेंगे? देखिए, अगर वो धकेल ही देते तो लेना ही पड़ेगा, हमसे पूछ के धकेल नहीं रहा चाइना। और अगर भारत को ऐसा लगा है कि चीन अटैक करने वाला है तो इंडिया वेट नहीं करेगा, इंडिया वेट नहीं करेगा कि चाइना अटैक कर दे तब हम जवाब दें। हमारी फौजें बॉर्डर पे इसीलिए खड़ी हैं, वो दिन चले गए कि चाइना अटैक करता था फिर हम कहते थे कि हिंदी चीनी भाई भाई, क्योंकि चाइनीज़ वो कहते थे हिंदी चीनी भाई भाई, तो पहले भी शुरू शुरू में तो हमने भी बोला हिंदी चीनी भाई भाई, बाद में हमें पता लगा कितने बड़े फ्रॉड हैं, चोर हैं छोटे चाइनीज़। तो दोस्तों आज की तारीख में अगर ये पता लगता है, फौज में कहते हैं when the balloon goes up, एक, एक फौज में एक वो है बलून गोज अप, यानी कि जब लड़ाई हो जाती है शुरू तो हमें पता लगाएगा balloon is going up, preemptive strikes होंगी, पक्के से होंगी। हमारी जो टेरिटरीज वापस लेनी है नहीं लेनी है वो युद्ध पे डिपेंड करेगा, कितने अंदर तक हम चाइना के घुसते हैं, कितनी टेरिटरी वापस लेते हैं। लेकिन हाँ, आई अग्री विथ यू कि हमें लेनी चाहिए वापस टेरिटरी। डॉक्टर हर्षल मेहता, धर्मो रक्षति रक्षतः, मेजर साहब नमस्ते। नमस्ते हर्षल जी, कैसे हैं आप? जैसे कि हमें अवगत है कि हमारे दरवाजे हर समय अंदर से ही खुले हैं, मैं बात कर रहा हूं उन सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स की जो अपने आप को चीन के चौधरी और पश्चिमी संस्कृति के मसीहा बन के हमारे इस महान भारतवर्ष के हर समय जड़ें खोदने और विरोध के लिए बैठे रहते हैं। सर, हम क्या जैसे कट्टर राष्ट्रवादी लोग ऐसे लोगों को किस तरीके से मुकाबला कर सकते हैं और जवाब दे सकते हैं? सहर्ष प्रणाम। हर्षल, ऐसा है दोस्त, जवाब देना शुरू कर दिया और ये लोग पैरों के बीच में दुम दबा के भाग रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं, वो दिन चले गए जब ये लोग खुले सांड की तरह घूमते थे, अब इनके नकेल लगा दिए। आप देख लेना टीवी डिबेट पे शाम को 9 बजे डेली इनकी सुतैया होती है, डेली जो मुंह खोलता है उसकी सुतैया, वर्बली सुतैया होती है। आप ये मत सोचना मैं वायलेंस की बात कर रहा हूं, मैं सुतैया होती है इनकी डेली। और मैं आपको एक और बात बता दूं, रेडिकल इस्लामिस्ट नंबर 2 पे हैं। मैं मुसलमान भाइयों बहनों की बात नहीं कर रहा हूं, मैं रेडिकल इस्लामिस्ट की बात कर रहा हूं। जो रेडिकल्स हैं वो नंबर 2 पे हैं। जो असली किंग कोबरा है ना, वो वामपंथी है, ये बात ध्यान रखना। असली किंग कोबरा वामपंथी है, असली किंग कोबरा, बिच्छू कह लो, सांप कह लो, किंग कोबरा, जो कहना चाहे, असली जहर वाला सांप वही है, वामपंथी। तो दोस्तों आज का वीडियो होता है खत्म। अगर वीडियो पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। खासतौर से वो हमारे भाई जो वीडियो देखते हैं लाखों की तादाद पे लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।